चलिए अब चलते हैं नीरज जी के पास। तो नीरज जी, आपसे जानना चाहेंगे कि बाजार के खराब संकेतों की वजह क्या रही?
देखिए, पांच मुख्य कारण है इसमें कमजोरी के। पहला कारण ये कि यूएस में रिसेशन का खतरा बढ़ गया है और इसीलिए वहाँ पे टेक्नोलॉजी शेयर्स, चिप से जुड़े कंपनियाँ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली कंपनियों में भारी बिकवाली पिछले कुछ दिनों से देखी गई और शुक्रवार को ज़बरदस्त बिकवाली हुई। उसका कारण यह है कि जो स्टॉक्स बहुत चले थे, जहां बहुत पैसा लगाया गया था, वो स्टॉक्स अब खाली हो रहे हैं। दूसरा इसमें कारण ये था कि अमेरिका में जो जॉब रिपोर्ट आई है वो बहुत ख़राब आई है। एक लाख चौदह हज़ार जॉब क्रिएशन हुआ है, जो अनुमान से काफ़ी कम, लगभग आधा, और बेरोजगारी की दर चार परसेंट से ऊपर निकल गई, फोर पॉइंट थ्री परसेंट। इसलिए लोगों को लग रहा है कि शायद मंदी की चपेट में यूएस आ सकता है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ कैपिटल बहुत ऊपर है, तो मुश्किल हो रहा है बिजनेस करना और सारी कंपनियों के नतीजे काफ़ी ख़राब आए हैं और गाइडेंस भी ख़राब है। दूसरा कारण ये है कि ब्याज दर में जो कटौती का अनुमान था उसमें बहुत देरी हो रही है। लोगों को जून से अनुमान था कि शायद जून में कट होगा, फिर जून निकल गया, जुलाई निकल गया, अब शायद सितंबर की बातें हो रही हैं। तो दूसरा बड़ा कारण यह है कि ब्याज दर में कटौती में देरी। तीसरा जिसका जिक्र अभी हो रहा था कि जापान में जापान में दरअसल ब्याज दरें बढ़ाई गई हैं। 25 बेसिस पॉइंट जब ब्याज दरें बढ़ी तो जापान की जो करेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हुई है। अभी कुछ दिन पहले एक डॉलर के मुकाबले एक सौ पैंसठ येन था, जो उस ब्याज दर बढ़ोतरी के बाद अब 145 पे आ गया है। तो ये 20 येन की जो स्ट्रेंथ आई है येन में, उसकी वजह से येन कैरी ट्रेड अनवाइंड हो रही है। येन कैरी का मतलब ये होता है कि येन में आप सस्ता लोन लेते हैं, ऑलमोस्ट फ्री में मिलता है, और उसको आप दूसरे जगहों पे, दूसरे देशों में जाके निवेश करते हैं जहां ज़्यादा पैसे कमाने को मिलते हैं। लेकिन अब चूंकि वहां भी कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ी है तो ट्रेड अनवाइंड हो रहे हैं, बिकवाली हो रही है। ये एक बड़ा कारण था बिकवाली का। चौथा है कि चीन में मंदी गहराती जा रही, वहां पर रिकवरी के संकेत नहीं दिख रहे हैं और सरकार की तरफ से कोई बहुत पैसे भी नहीं डाले जा रहे हैं। एक लेटेस्ट आंकड़ा ये बताता है कि वहाँ जो पेट्रोलियम कंजम्पशन है उसका इंपोर्ट छः महीने में 11 परसेंट गिरा है। दुनिया का सबसे बड़ा कंज्यूमर है, अगर वहाँ इस तरह की डिमांड घट रही है तो ये एक मुश्किल की बात है। और पांचवा है कि खाड़ी देशों में ज़बरदस्त तनाव है। हमास के लीडर मारे जाने के बाद और ज़्यादा तनाव बढ़ गया है। इसराइल हमास का युद्ध चल ही रहा है, उसमें यमन भी शामिल हो गया है, उसमें लीबिया भी शामिल हो गया है। इसके साथ साथ पूरी दुनिया में इस समय सामाजिक संघर्ष चल रहा है। आज बांग्लादेश में तख्ता पलट हुआ है, लंदन और ब्रिटेन में झगड़े चल रहे हैं, फ्रांस में झगड़े चल रहे हैं, जर्मनी में झगड़े चल रहे हैं। तो पूरी दुनिया में जो सामाजिक संघर्ष और जियोपॉलिटिकल टेंशन बन गया है, ये भी मार्केट का मूड खराब कर रहा है और लोगों को ये भरोसा नहीं है कि सब कुछ पीसफुली चलेगा। तो ये चार पांच मुख्य कारण हैं जिसकी वजह से बाजार में आज बिकवाली देखने को।